हेलो, नमस्ते। Chandrayaan-3 लैंड कर चुका है और आप सभी को उसके लिए बधाई। पूरी दुनिया खुश है, जो जिन जिनको खुश होना है, कुछ दुखी भी है, उनका कुछ नहीं कर सकते, पर सब लोग खुश हैं क्योंकि भारत की, इंडिया की बहुत बड़ी अचीवमेंट है। आ, मून के साउथ पोल पे फर्स्ट टाइम किसी कंट्री ने आ, अपना सिस्टम जो है वो लैंड करवाया है। अब देखिए सुंदर पिचाई क्या बोल रहे हैं, What an incredible moment, congratulations to ISRO for the successful landing of Chandrayaan-3। ISRO पे तो हम सभी को गर्व है, अभिमान है। Thank you ISRO for making us feel proud. On the moon this morning, today India became the first country to successfully achieve a soft landing on the southern pole region of the moon. आगे एक और देखिए, एलन मस्क, ये भी काफ़ी एक्टिव रहते हैं अपने ही ट्विटर पे, <laughs> जैसे कोई मुद्दा आता है तो कमेंट ज़रूर करते हैं। Congratulation इंडिया और इंडिया के फ्लैग के साथ। बहुत सारे लोगों ने किया है, कुछ एक ने बुरा भी बोला है, वो, वो बुरा इस अच्छी मोमेंट पे हम बुरे की बात नहीं करेंगे। <laughs> लेकिन मैं आपको बताना चाहूँ कि हमारा चंद्रयान Vikram Lander लैंड कर चुका है और Pragyan उसमें से उतर के क्या-क्या करेगा और उसमें कौन-कौन से मॉड्यूल लगे हैं, वो दोनों आपस में टच में रहेंगे। Vikram Lander और Pragyan बाहर निकल के आ, आपस में रेडियो वेव्स के साथ कनेक्टेड रहेंगे। कहाँ गया, क्या कर रहा है, क्या नहीं, सारा डाटा Pragyan भेजता रहेगा Vikram Lander को, और Vikram Lander फर्दर जो है अर्थ पे इसरो के वैज्ञानिकों के पास ये डाटा भेजता रहेगा। तो उसमें जो चार इम्पोर्टेंट मॉड्यूल लगे हैं, अगर उनकी बात हम करें तो पहला मॉड्यूल जो है वो है radio anatomy of moon bound hyper sensitive ionosphere and atmosphere, RAMBHA. काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड और काफ़ी लंबा है, रंभा थोड़ा छोटा पड़ेगा। इसका पर्पज़ क्या है? पर्पज़ है कि मून के अराउंड जो एटमॉस्फेयर, अब हमारे अराउंड एटमॉस्फेयर है उसमें ऑक्सीजन है, नाइट्रोजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, तो वहाँ हम जानते हैं कि वहाँ ग्रेविटी काफ़ी कम है और एटमॉस्फेयर ना के बराबर है, फिर भी जो है उसको स्टडी करना। अब आयनोस्फीयर की अगर बात करें तो आयनोस्फीयर जैसे अर्थ की बात करें हम लोग, तो अर्थ से यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 65 किलोमीटर ऊपर, पैंसठ किलोमीटर ऊपर हमें ओजोन लेयर, शायद आपने सुना हो, ओजोन भी एक गैस है, ओजोन लेयर है। उस ओजोन लेयर ने मुझे, आपको, हमारी सारी दुनिया को, हमारी वेजिटेशन को, हमारे एनिमल्स को बचा के रखा है किसी से।
वो किसी कौन है? हाई फ्रिक्वेंसी रेडिएशन। अब सन से हर हर फ्रीक्वेंसी की रेडिएशन आ रही है सन से, मतलब हाई फ्रीक्वेंसी भी आ रही है, लो फ्रीक्वेंसी भी आ रही है। ऊपर वाले की रचना पे जरा गौर करिएगा, सन से हर टाइप की हर फ्रीक्वेंसी आ रही है, हाई फ्रीक्वेंसी भी और लो फ्रीक्वेंसी भी। हाई फ्रीक्वेंसी रेडिएशन अगर अर्थ तक आके पहुंच जाती, वो कैंसर कॉज करती है और सारी लाइफ को ख़त्म कर देती है। तो देखो नेचर ने क्या किया, आपको प्रोटेक्ट करने के लिए यहाँ से अप्रॉक्सीमेटली 65 किलोमीटर ऊपर एक ओजोन की लेयर बना दी है। वो ओजोन लेयर उन हाई फ्रीक्वेंसी रेडिएशन को अंदर एंटर करने नहीं देती। तो कौन सी रेडिएशन एंटर करती है जो हमें चाहिए? अब इंफ्रारेड रेडिएशन जिसको आप बोलते हो हीट, जिससे हीट प्रोड्यूस होती है, क्योंकि इंफ्रारेड सबको शायद मालूम ना हो, तो इंफ्रारेड रेडिएशन वो होती है जिसकी हीट, अब हीट की ज़रूरत है हमें भाई। और वो बैक्टीरिया जो हमारे सराउंडिंग में एक और दुनिया है, पैरा बैक्टीरिया की दुनिया, जो कि माइक्रोब्स हैं, माइक्रोमीटर्स में उनका साइज़ होता है, तो वो भी हमारे साथ ही पलते हैं। लेकिन हमारे ऊपर हावी ना हो पाए तो इस सन की बहुत बड़ी एक्टिविटी रहती है, तो वो हीट रेडिएशंस और अल्ट्रावायलेट रेडिएशन बहुत कम पहुंच पाती हैं, यूवी रेडिएशन। लेकिन हीट रेडिएशन आती हैं, लाइट विजिबल रेडिएशन आती हैं, वो हम तक पहुंच पाती हैं। तो जो हमें चाहिए वो हम तक पहुंच गया और जो हमें नहीं चाहिए वो बाहर कट ऑफ हो गया। अब 65 किलोमीटर के बाहर अगर हम देखें तो वहाँ हाई फ्रिक्वेंसी रेडिएशन ने गदर डाल के रखा है। जितने भी गैस के एटम्स और मॉलिक्यूल है ना, उन सब की ऐसी तैसी फेरी, मतलब हाई फ्रिक्वेंसी रेडिएशन आती है, एटम में से इलेक्ट्रॉन से स्ट्राइक किया, इलेक्ट्रॉन बाहर निकाला, ये बेचारा एटम रह गया पॉजिटिवली चार्ज, इलेक्ट्रॉन आवारा गर्द होकर बाहर घूम रहा है। मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव की फॉर्म में सब कुछ मिलेगा। इसी को हम एक स्टेट ऑफ मैटर का नाम होता है plasma state of matter. Ionic form मतलब आयंस, पॉजिटिव या नेगेटिव को आयंस बोलते हैं हम लोग साइंस की टर्म में। तो आयोनिक फॉर्म में सब कुछ मिलता है, इसलिए उसको आयनोस्फीयर बोलते हैं। तो यही है कि मून के अराउंड जो एटमॉस्फेयर है, क्या वहाँ भी आयंस मिलते हैं, वो भी स्टडी करेगा हमारा प्यारा Pragyan और Vikram Lander. <laughs> अगला मॉड्यूल है चंद्रा सरफेस थर्मोफिजिकल एक्सपेरिमेंट। अब ये भी एक्सपेरिमेंट ज़रूरी है कि जो सरफेस है मून का, अब हमारी अर्थ का भी जैसे सरफेस है, तो उसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या क्या है और वो हीट को कितना एब्जॉर्ब करता है सन से। तो रेडिएशन मून तक भी पहुंच रही है, जैसे अर्थ तक आती है वैसे मून तक भी आ रही है। तो मून तक अगर पहुंच रही है तो क्या वहां प्लाज्मा पहुंच रही है, वो पहला मॉडल स्टडी करेगा। वो जो पहुंच रही है वो कितना अंदर तक उसको हीट अप कर पा रहा है, जो मटेरियल वहां पे है उसकी थर्मल कंडक्टिविटी क्या है। जैसे आप घर घर हम किस लिए बनाते हैं, हम घर इसलिए बनाते हैं ताकि गर्मी के मौसम में गर्मी अंदर ना आए, बाकी प्रोटेक्शन भी होती है बाहर से भी। हम ये चाहते हैं गर्मी के मौसम में ज़्यादा गर्मी अंदर ना आए, सर्दी के मौसम में सर्दी घर के अंदर ना घुसे। तो दीवारें जो होती हैं वो इंसुलेशन का काम कर रही होती हैं। तो वही इंसुलेशन प्रॉपर्टी हमने मून के सरफेस की भी स्टडी करनी है कि वो कित, कितना हीट की कंडक्शन को अलाउ करता है। ये हमारा दूसरा module Chandra's surface thermophysical experiment, ये दूसरा मॉड्यूल होगा। तीसरा module instrument for lunar seismic activity. अब आप जानते हो यहाँ पे अर्थ पे तो भाई अर्थक्वेक आते रहते हैं, और अर्थक्वेक आने का भी आपने पढ़ा ही है सभी लोगों ने, जो साइंस के स्टूडेंट उनको ज़्यादा अच्छे से पता होता है और बाकियों को भी पता ही है कि अर्थ शुरुआत में एक लिक्विड फॉर्म में था, क्योंकि हम जो मान के चलते हैं वो ये है कि जब बिग बैंग, बिग बैंग मतलब जब हमारा सारा सिस्टम, ये सारा यूनिवर्स बना, तो उस टाइम बहुत सब कुछ हॉट था, और हॉट था तो लिक्विड फॉर्म में रहा होगा। तो वो आहिस्ता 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 हमारी अर्थ भी शुरुआत में वो हॉट थी लिक्विड फॉर्म में, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो सॉलिडिफाई होती गई, बाहर से सॉलिडिफाई हुई, अंदर फिर सॉलिड होता गया, लेकिन अंदर बिल्कुल अंदर जाके अभी भी लिक्विड है, और वो लिक्विड है तो बहुत हॉट भी है, ऑब्वियस सी बात है, अभी उतनी टाइम के साथ ठंडी हो रही है, लेकिन अभी इसके एग्जाम्पल मिलते हैं हमें, जैसे लावा इरप्शन जगह जगह आप देखते हो वर्ल्ड में, कहीं पे आपको लगता है कि हाँ लावा इरप्ट हो रहा है, बहुत हाई टेम्परेचर होता है उसका, तो अर्थ के अंदर अभी भी लिक्विड प्रेजेंट है, है ना, तो वो है। लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, सिस्मिक एक्टिविटी, और उसकी वजह से सिस्मिक एक्टिविटी मतलब अर्थक्वेक वगैरह भी आते रहते हैं। बाकी टेक्टोनिक प्लेट्स, डिफरेंट प्लेट्स हमारे पास है जिस पे सारी की सारी अर्थ टिकी पड़ी है, वो कभी आपस में टकरा जाती हैं या ऊपर नीचे होती हैं, तब भी अर्थक्वेक आता है। तो वो सिस्मिक एक्टिविटी क्या लूनर सरफेस या चंद्रमा के सरफेस पर भी है, एक मॉड्यूल इसकी स्टडी करेगा। और लास्ट आ गया laser retro reflector array, L R A. अब इसका काम क्या होगा? इसका काम होगा अर्थ और मून के बीच का, आ, देखो कहाँ से कहाँ पहुँच गई दुनिया, और साइंस बहुत आगे निकल गई है। अर्थ और मून के बीच का डिस्टेंस अभी किताबों में लिखा गया है, लेकिन ये बताएगा अब आपको एग्जैक्ट डिस्टेंस क्या है। लेज़र बीम वहाँ से अर्थ की तरफ फेंकी जाएगी और वहाँ से अगर रिफ्लेक्ट होके वापस जाती है, ये सिंपल ऐसा प्रोसेस होता है, मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश अगर करूँ तो लेज़र बीम, और लेज़र बीम की उसकी स्पीड क्या होती है, सी स्पीड ऑफ लाइट के बराबर। तो ये गई लेज़र बीम, ये रहा मून, ये रही अर्थ, एस डिस्टेंस है, और यहाँ से रिफ्लेक्ट होके वापस आ गए, और इस सेंसर ने इसको देख लिया कितने टाइम के बाद वापस, पहले भेजी टी is equal to zero पे भेजी, और जो टाइम जितने के बाद वापस आई है वो इसने ऑब्जर्व कर लिया कितना टाइम है। अब मैं पेन ही यूज़ करूँ ज़्यादा अच्छा रहेगा। ये मून से लेज़र गई, अर्थ तक आई और यहाँ से रिफ्लेक्ट होके फिर वापस गई। एस डिस्टेंस है मान लो मून और अर्थ के बीच का, तो एस डिस्टेंस जाने का, एस डिस्टेंस आने का, टोटल डिस्टेंस हो गया बेटा, टोटल डिस्टेंस हो गया टू एस, और two S divided by time, time इसने मॉड्यूल जो ये वाला मॉड्यूल है ये नोट करेगा कितने टाइम में वापस आई है। टाइम आ गया वापस का, ये ये हो जाएगी क्या स्पीड, स्पीड ये होती है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो आपके पास एस निकल आएगा और वो कितना होगा, speed of light into time, time इसने नोट किया है डिवाइडेड बाय टू। अब स्पीड ऑफ लाइट होती है three into ten raise power eight metre per second. Time हमारा जो आ, Vikram Lander है उसने नोट कर कर लिया है, डिवाइड बाय टू करना है, एस निकल आएगा। एग्जैक्ट डिस्टेंस आपको बताएगा कुछ दिनों में हमारा Vikram Lander और Pragayan मिलके। बहुत ही शानदार है सभी कुछ। और थोड़ा सा ये वीडियो देखें, इसरो कर्टसी इसरो की है, ये कुछ ऐसा ऐसा था,
Module and will attempt to make a soft landing in the south polar region of the moon.
तो ये लैंड किया और ऐसा सरफेस, ऊबड़ खाबड़ सा सरफेस, हमारा भी तो ऐसा ही है। अब मैं बाहर खिड़की से बाहर देख पा रहा हूँ, कहीं वैली है, कहीं पहाड़ हैं, हिमाचल तो ऐसा ही है। हाँ, अगर हम पंजाब या आ, साइड चले जाएं तो फिर वो फ्लैट सरफेस भी है वहाँ पे। तो आप मून का सरफेस देख पा रहे हो, जिसने तस्वीरें भेजी हैं वो भी ऐसा ही ऊबड़ खाबड़ सा सरफेस बीच में है। ये सेंसर जो अपना काम करेंगे सेंस करने का, डिफरेंट सेंसर इसमें लगे हैं। Distance between moon and earth measure करने के लिए एक सेंसर लगा है, उसका काम ही होगा। ये हमारा डिफरेंट मॉड्यूल जो लगे हैं, एक दो, ये Pragayan जी निकलेंगे यहाँ से, और Pragayan जी हमेशा Vikram Lander से कांटेक्ट में रहेंगे। ये लेज़र के थ्रू सिग्नल बताता रहेगा कि मैंने मेरी एक्टिविटी ये हुई है, मैंने ये काम किया है। तो Pragayan Vikram Lander को इन्फॉर्मेशन देगा, Vikram Lander वापस हमारे इसरो के साइंटिस्ट लोगों को इन्फॉर्मेशन देंगे। हम जान पाएंगे इससे, इस सिर्फ इतना ही नहीं है, मून पे कौन कौन से मेटल्स हैं, ये बहुत मतलब आ, एक इंटरेस्ट की चीज़ रही है यूएस के लिए भी, सबने अपने अपने मिशन भेजे, यूएसएसआर के लिए भी, चाइना के लिए भी, चौथे हम हैं। लेकिन ये काफ़ी इंटरेस्ट की बात रही है कि वहाँ पे है क्या, क्या कोई ऐसी चीज़ भी है जिसको कि अर्थ पे वापस लाया जा सकता है, या क्या वहाँ पे लाइफ पॉसिबल हो सकती है? अभी तक तो है कि ना, क्योंकि एटमॉस्फेयर नहीं है, ऑक्सीजन नहीं है। तो क्या कोई ऑक्सीजन नहीं है ये तो हमने बोल दिया, लेकिन साउथ पोल पे उतरने का पर्पज़ यही था, क्योंकि साउथ पोल पे अब जैसे सत्ताईस दिन लगते हैं अप्रॉक्सीमेटली मतलब बोल रहा हूँ, मून को अर्थ के राउंड घूमने में इस तरीके से। तो वहाँ पे जो साउथ पोल है कुछ टाइम बिल्कुल अंधेरा रहता है और कुछ समय बिल्कुल फुल के फुल, मतलब सन लाइट पूरा नहीं रहती वहाँ पे, कुछ दिन का अंधेरा कुछ दिनों की रात है, आप ऐसा बोल सकते हो। ये पर्टिकुलर टाइम देखो इसरो ने कैसे चूज़ किया, ये पर्टिकुलर टाइम चूज़ किया क्योंकि कल ही वहाँ जो है सनलाइट, आई थिंक सो जहाँ तक मेरी नॉलेज है कि कल ही वहाँ पे सन वाला जो पीरियड है वो शुरू हुआ है। अब सन वाले पीरियड में वहाँ जाना ज़रूरी क्यों था? क्योंकि Vikram Lander और Pragyan को एनर्जी चाहिए। अब यहाँ से कोई रिफिल करने तो जाएगा नहीं कि जी फ्यूल डाल दिया उसमें। अब एनर्जी कहाँ से लेगा? सोलर मॉड्यूल, सोलर पैनल लगे हैं उस पर, सोलर पैनल लगे हैं तो सोलर पैनल की हेल्प से वो एनर्जी लेता रहेगा। और खैर बहुत ही शानदार अचीवमेंट है, आप सभी को बधाई। और इसमें जो मॉड्यूल लगे थे उसके बारे में बताना था, लेकिन एक चीज़ और लास्ट में कि आप लोग भी अगर साइंस आप लोगों ने पढ़ी है और संस्कृत नहीं पढ़ी है तो कोई संस्कृत का ज्ञाता के साथ कोलैबोरेट करके अपने पुरानी चीज़ों को थोड़ा स्टडी करने की कोशिश करें, क्योंकि नासा जो एस्टेब्लिश हुआ था आ, उसको अभी कितने साठ सत्तर साल हुए हैं, मतलब नाइनटीन फिफ्टीज़ में मेरे ख्याल नासा एस्टेब्लिश हुआ और सिक्सटी कुछ में एट में या सेवन में हमारा इसरो एस्टेब्लिश हुआ। ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। लेकिन सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण, सूर्य की परिक्रमा, पूरी कैलकुलेशन, सूर्य कब अस्त होगा, सूर्य कब उदय होगा, सिंपल एक पंचांग आती है हमारे सनातन में, और उस पंचांग में सारी के सारे इन्फॉर्मेशन, मतलब एग्जैक्ट कर मैथमेटिकल कैलकुलेशन के ऊपर बेस्ड है वो पंचांग वाला जो हमारी एस्ट्रोनॉमी वाला टॉपिक है। तो अगर आपने साइंस पढ़ी है तो उस तरफ भी ध्यान देने की कोशिश करें। वेस्टर्न वर्ल्ड ध्यान दे रहा है, हमें भी ध्यान देना चाहिए। खैर हमारे लोग भी आ, हमारे इसरो के जो हेड हैं उन, उन्होंने भी पॉइंट आउट किया है कि astronomy is mother of science, मतलब इस साइंस की। तो हम भी कोशिश करें कुछ नया शायद आपको भी मिले, मैं भी कोशिश करूँगा कुछ नया शायद मिले और हम भी थोड़ा बहुत कंट्रीब्यूट कर पाएँ। Thank you.